Hello everyone, my name is Aishwarya Mishra, welcome back to my YouTube channel. तो हमने हमारे प्रीवियस वीडियोस में स्टार्ट किया था ULTRASOUND इमेजिंग और हमने देख लिया था what is ultrasound, what is the characteristics of ultrasound and ultrasound किस प्रिंसिपल पे काम करता है, क्या क्या इंटरेक्शंस इसके होते हैं, ये हम हमारे प्रीवियस वीडियोज़ में देख चुके हैं। अब हमने पि-, पहले पिछली वीडियो में डिस्कस किया था कि ULTRASOUND का जो प्रिंसिपल होता है उसमें वो पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल होता है जो और Transducer के द्वारा हम इमेजिंग लेते हैं। तो हमें आज की वीडियो में देखना है व्हाट इज़ Transducer, कि जो हमने पिछले वीडियो में देखा कि Transducer के कारण ही हमें इमेजिंग मिलती है, उसी से प्रेशर इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट होती है, इलेक्ट्रिसिटी प्रेशर में कन्वर्ट हो रही है। तो हम आज की वीडियो में हमारे देखेंगे कि व्हाट इज़ Transducer और इसके कंपोनेंट्स क्या क्या हैं। Ultrasound transducer, A typical source of ultrasound waves which works on the principle of piezoelectric effect. कि जो ULTRASOUND transducer है वो एक सोर्स है ULTRASOUND वेव्स का जो कि काम करती है पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पर। ठीक है, ये Transducer किस पे काम करेगा? पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पर। Transducer is a device that can convert one form of energy into another. जो Transducer होती है वो एक सिंपली एक डिवाइस होती है, उसमें क्या होता है कि कोई भी एक, ये क्या करता है, एक भी एक एनर्जी के फॉर्म को दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट करता है। ये Transducer कुछ भी हो सकता है, जैसे कि अगर हम माने बैटरी है तो बैटरी में क्या हो रहा है कि वो केमिकल एनर्जी होती है जिससे वो इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट कर देता है, तो वो भी एक टाइप का Transducer है। इसी तरीके से अगर हम देखें कि लाइट का जो बल्ब होता है वो इलेक्ट्रिसिटी को लाइट में या फिर हीट में कन्वर्ट करता है, तो वो भी Transducer है। तो इसी टाइप से ULTRASOUND transducer होता है, ये क्या करता है, प्रेशर को इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट करता है और इलेक्ट्रिसिटी को प्रेशर मतलब, अ, मैकेनिकल वेव्स को इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिकल वेव्स में और इलेक्ट्रिकल सिटी को, अ, मैकेनिकल वेव्स में कन्वर्ट कर देता है। तो ये होता है ULTRASOUND transducer. और किस, किस प्रिंसिपल पे काम कर रहा है? पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के ऊपर। Diagnostic transducer act as both a transmitter and a receiver of ultrasound. की जो Transducer होते हैं वो एक तो ट्रांसमीटर हो सकते हैं कि वो सिर्फ वेव्स को ट्रांसमिट करें, संचरित करें। एक होता है रिसीवर कि वो उसको, अ, ले लें, मतलब रिसीव कर लें। बट जो डायग्नोस्टिक ULTRASOUND transducer होते हैं वो ट्रांसमीटर और रिसीवर दोनों एक ही टाइम पे काम करते हैं कि वही ULTRASOUND तो वेव को ट्रांसमिट करेगा, मतलब संचरित करेगा, और वही रिसीव करेगा ULTRASOUND को दोबारा से टिश्यूज से। ठीक है, तो वो होते हैं ULTRASOUND transducer. तो इतना सा पता चल गया है कि व्हाट इज ULTRASOUND transducer. ULTRASOUND transducer वो होते हैं जो पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पे काम करके मैकेनिकल वेव्स को ULTRASOUND में और ULTRASOUND को मैकेनिकल, ULTRASOUND को, अ, इलेक्ट्रिकल वेव्स में, इलेक्ट्रिसिटी को ULTRASOUND में कन्वर्ट कर देते हैं। तो दिस इज ULTRASOUND transducer. कि अब इसका कंस्ट्रक्शन देखें, कंपोनेंट्स देखें कि एक Transducer में क्या-क्या मिलता है। फर्स्ट मिलती है matching layer, piezo electric crystal, backing block और डैम्पिंग ब्लॉक, अकॉस्टिक अब्जॉर्बर और insulator, transducer housing, coaxial cable. ठीक है, ये होते हैं कंस्ट्रक्शन के कंपोनेंट्स ऑफ Transducer. तो आपको पता है वैसे Transducer किस बारे में बात कर रहे हैं, आपको ये पता होना चाहिए कि जो हम प्रॉब, जो हम जिसे प्रॉब भी बोल देते हैं, ये मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि जिसको हम रोल ऑन करते हैं पेशेंट की बॉडी पे, उसे ही हम Transducer कहते हैं। और ये सारी चीज़ें उसी के अंदर मिलती हैं और ये कैसे कैसे वर्क करती है और क्या क्या इन सब चीज़ों का काम होता है, ये हम देखते हैं।
ये होती है एक Transducer की डिज़ाइन इस टाइप से। ये इंपॉर्टेंट है, इसको आपको एग्जाम में बना के आना ही है, ठीक है। ये बहुत अच्छे मार्क्स कैरी कर, कैरी करवा सकता है आपको। कि सबसे पहले देखो इसमें, अ, सबसे पहले जो लेयर होगी वो मैचिंग लेयर होती है, फिर पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल मिल रहा है आपको, अ, जो ऑरेंज से कलर में है, बैकिंग ब्लॉक, अकॉस्टिक एब्जॉर्बर, ये जो बाहर की हाउसिंग है उसे हम बोलते हैं Transducer हाउसिंग, और जो केबल है उसे हम बोलते हैं कोएक्सियल केबल, ठीक है। तो ये डायग्राम आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के परस्पेक्टिव से। फर्स्ट जो आता है matching layer. Matching layer is located at front surface of transducer. जो Transducer है उसकी फ्रंट सरफेस पे सबसे पहले लेयर मिलती है वो होती है मैचिंग लेयर। इसे हम अकॉस्टिक मैचिंग लेयर भी कह सकते हैं, कई जगह आपको अकॉस्टिक मैचिंग लेयर लिखा हुआ मिलेगा या फिर सिंपली मैचिंग लेयर भी बोल सकते हैं। Matching layer is made up of aluminium powder plus epoxy resin. किसकी बनी हुई होती है? एल्यूमिनियम के पाउडर की प्लस इपॉक्सी रेजिन की। What is epoxy resin? Epoxy resin जो होता है ऑक्सीरे नाम का एक, अ, मोनोमर होता है, ऑक्सी, ऑक्सीरे नाम का जो कंपोनेंट होता है उसका पॉलीमर होता है ये, ठीक है। तो ये इसकी स्ट्रक्चर होती है, तो इसका ये पॉलीमर होता है, बहुलक होता है इपॉक्सी रेजिन। तो ये जो मैचिंग लेयर है इपॉक्सी रेजिन और एल्यूमिनियम पाउडर के मिक्सचर की बनी हुई होती है। The thickness of matching layer is generally one by fourth of wavelength of ultrasound produced. कि इस जो मैचिंग लेयर की जो थिकनेस होती है, यानी जो टी है इसकी थिकनेस है वो कितनी होती है, one by fourth of ultrasound की जो वेवलेंथ है उसकी वन बाय फोर्थ होती है, यानी जितनी ULTRASOUND बनेगी Transducer की उसकी वन बाय फोर्थ होती है, यानी लैम्बडा जिसे हम वेवलेंथ कहते हैं। तो ये होती है इसकी thickness is equal to one by fourth into lambda of ultrasound, ठीक है। तो ये इसको इस, इस चीज़ को जो मैचिंग हो रही है इसे हम बोलते हैं क्वार्टर वेव मैचिंग, कि क्वार्टर यानी one by fourth, wave length, wave मतलब वेवलेंथ, मैचिंग यानी थिकनेस ऑफ मैचिंग लेयर, ठीक है। तो इसे हम बोलते हैं quarter wave matching situation. The purpose of matching layer is to minimize reflection between piezoelectric crystal and patient skin. यानी अब हम पूछें कि मैचिंग लेयर का काम क्या आ रहा है, मतलब इसको अगर अपन Transducer में यूज़ करें तो क्यों कर रहे हैं, क्योंकि ये क्या करेगा कि जो पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल है और जो पेशेंट की स्किन है उसके बीच में जो रिफ्लेक्शन होता है उसको मिनिमाइज कर देता है, यानी ट्रांसमिशन को बढ़ा देता है, और to maximum maximise transmission of ultrasound from piezoelectric crystal to the patient. कि हमने जो पहले देखा था कि प्रीवियस वीडियो में हमने दे-, देखा था कि जो अकॉस्टिक इम्पीडेंस के कारण कभी-कभी क्या होता है कि बहुत ज़्यादा रिफ्लेक्शन होता है, तो इस रिफ्लेक्शन को हटाने के लिए, कम करने के लिए हम मैचिंग लेयर को प्रो-, अ, लगाते हैं Transducer में पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल के आगे, जिससे कि पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल और पेशेंट के बीच में जो ULTRASOUND का रिफ्लेक्शन है वो कम से कम हो सके और जो ट्रांसमिशन है वो ज़्यादा से ज़्यादा हो सके। तो दिस इज़ मैचिंग लेयर। किस, इसको ध्यान रखना किस चीज़ की बनी हुई होती है और ये इस, किसका, इसका क्या काम होता है, ये दो चीज़ें इंपॉर्टेंट है। और जो क्वार्टर वेव मैचिंग का जो ये, अ, फिनोमेनन है ये इंपॉर्टेंट है फॉर एम सी क्यूज, जो आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आते हैं बी आर टी वालों के, उसके लिए ये इंपॉर्टेंट है कि what is quarter wave matching.
And second component and most important component is piezoelectric crystal. It is called the active element of transducer. कि इसे क्या कहते हैं, एक्टिव एलिमेंट कह सकते हैं Transducer को, क्योंकि यही तो है जिसके ऊपर पूरी Ultrasound बेस्ड होती है। Piezoelectric crystal is made up of quartz, quartz का बना होगा जो कि नेचुरल पीजोइलेक्ट्रिक क्रिस्टल बोलेंगे, ठीक है। Now ceramic materials are use to produce ultrasound की पहले तो हम लोग ओनली क्वार्ट्ज लेते थे जो कि एक नेचुरल पीजोइलेक्ट्रिक क्रिस्टल है, बट अब हम लोग क्या करते हैं, सिरेमिक मटेरियल्स को बनाते हैं ताकि वो Ultrasound को प्रोड्यूस कर सकें, जिसमें से जो दो इंपॉर्टेंट है वो है पी जेड टी और P V D F. P Z T is most important, lead zirconate titanate, और इसका फॉर्मूला होता है पी बी लेड के लिए Z R zircon zirconate T I O four titanate, ठीक है। तो ये P Z T, P V D F, plastic polyvinylidene difluoride, ठीक है। ये दो सिरेमिक मटेरियल्स होते हैं जो कि हम as a piezo electric crystal use कर सकते हैं Ultrasound को प्रोड्यूस करने के लिए, Ultrasound को बनाने के लिए। टू मेक सिरेमिक और आर्टिफिशियल Transducer और piezoelectric crystal, material should provide heat above its Curie temperature under high voltage. कि किसी भी आर्टिफिशियल पीजोइलेक्ट्रिक क्रिस्टल या फिर सिरेमिक क्रिस्टल को बनाने के लिए हमें किसी जो मटेरियल होता है उसको हाई वोल्टेज के ऊपर क्यूरी टेम्परेचर से ज़्यादा हीट देनी पड़ती है, ताकि तभी वो जा कर के पीजोइलेक्ट्रिक क्रिस्टल में कन्वर्ट होता है। क्यूरी टेम्परेचर क्या होता है, एक ऐसा फिक्स टेम्परेचर होता है जो जिससे कि जिसके बाद जो मटेरियल होगा वो डीपोलराइजेशन होना स्टार्ट हो जाएगा, यानी जब जो मटेरियल होता है वो पोलराइजेशन स्टेट में होते हैं सारे, लेकिन जैसे ही अगर क्यूरी टेम्परेचर के अबव अगर टेम्परेचर देते हैं तो वो डीपोलराइज हो जाएँगे, ठीक है। तो उसी के कारण ही जो होता है पीजोइलेक्ट्रिक क्रिस्टल में कन्वर्ट होते हैं। तो हमें क्या करना है कि कोई भी सिरेमिक क्रिस्टल बनाने के लिए हमें उसको क्या करना है, क्यूरी टेम्परेचर के ऊपर हीट देनी है, तभी हम सिरेमिक क्रिस्टल बना सकते हैं। थिकनेस ऑफ क्रिस्टल, अब जो क्रिस्टल की थिकनेस है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि जितनी थिकनेस ज़्यादा होगी उतनी ही कम फ्रिक्वेंसी की Ultrasound प्रोड्यूस होगी, ठीक है। Generally thickness of piezoelectric crystal हम कितनी रखते हैं, पॉइंट फाइव एम एम, ठीक है। नॉर्मली इतनी होती है, स्टैंडर्ड होती है, इसे एक एवरेज फ्रिक्वेंसी हमको मिल जाती है Ultrasound की, जो कि हमारे रूटीन Ultrasound के लिए यूजफुल होती है। तो ये होता है पीजोइलेक्ट्रिक क्रिस्टल में हमें यही ध्यान रखना है Transducer का एक्टिव एलिमेंट है, क्योंकि जो पीजोइलेक्ट्रिक इफेक्ट है वो सारा इसी के ऊपर बेस्ड है, ठीक है। किस नेचुरली अगर देखा जाए तो ये क्वार्ट्ज होता है इसका नेचुरल पीजोइलेक्ट्रिक क्रिस्टल। अगर हम सिरेमिक देखें तो वो दो होते हैं, P Z T and P V D F, ठीक है। बनाने के लिए क्या करना पड़ता है, क्यूरी टेम्परेचर से ज़्यादा की हीट देनी पड़ती है। थिकनेस इसकी जितनी ज़्यादा होगी क्रिस्टल की, जो फ्रिक्वेंसी हमें मिलेगी वो उतनी ही कम होगी। नॉर्मल थिकनेस जो होती है वो पॉइंट फाइव एम एम होती है। अब देखिए the surface of the crystal are placed with gold और सिल्वर इलेक्ट्रोड्स, कि अब जो क्रिस्टल की सरफेस है यानी जो पीजोइलेक्ट्रिक क्रिस्टल वो इधर है, तो इसको दोनों को दोनों के साइड इसमें गोल्ड या सिल्वर के इलेक्ट्रोड्स रखते हैं। The outside electro electrode is grounded to patient from electrical shock और it outside surface is coated with the white water tight electrical insulators. कि जो आउटसाइड जो इलेक्ट्रोड्स है यानी जो पीजोइलेक्ट्रिक क्रिस्टल के बाहर के साइड प्रेजेंट है वो क्या करेगा कि पेशेंट को प्रोटेक्ट करेगा इलेक्ट्रिकल शॉक से, क्योंकि उसकी क्या कर देते हैं, ग्राउंडेड कर देते हैं, उसकी अर्थिंग कर देते हैं, जिससे कि पेशेंट को इलेक्ट्रिकल शॉक ना लग सके। और इसका जो आउटसाइड सरफेस होता है, इस इलेक्ट्रोड की जो सरफेस होती है उसको कोटेड करते हैं इलेक्ट्रिकल इंसुलेटर से, वाटर टाइट इलेक्ट्रिकल इंसुलेटर से, ठीक है।
द इनसाइड इलेक्ट्रोड जो कि क्रिस्टल के अंदर जो इलेक्ट्रोड पाया जाता है, वो is in contact with thick backing block ठीक है, जो बैकिंग ब्लॉक होगा वो हम लास्ट में नेक्स्ट में पढ़ेंगे कि बैकिंग ब्लॉक क्या होता है, उसके, उससे कॉन्टैक्ट में बना रहता है। यानी दो इलेक्ट्रोड्स हो गए पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल के इधर। एक तो आउटसाइड जो पीछे की साइड में होगा वो क्या करेगा? ग्राउंडेड होगा जिससे कि इलेक्ट्रिकल शॉक जैसी कंडीशन प्रोड्यूस ना हो। और एक जो इनसाइड इलेक्ट्रोड होगा वो क्या होगा? बैकिंग ब्लॉक के साथ कॉन्टैक्ट में होगा। The front and back surfaces of crystal are coated with a thin conducting film to ensure good contact with the two electrodes. अब इन दोनों के बीच में इलेक्ट्रोड और क्रिस्टल के बीच में भी एक इन कंडक्टिंग फ़िल्म लगाई हुई होती है, एक ऐसी कंडक्टिंग फ़िल्म लगाई हुई होती है जिससे कि इन दोनों इलेक्ट्रोड और क्रिस्टल के बीच में गुड कंडक्टिविटी बनी कनेक्टिविटी बनी रहे, गुड कॉन्टैक्ट बना रहे, एक दूसरे से बिल्कुल चिपकी हुई रहे, इसके लिए कंडक्टिंग फ़िल्म इसके बीच में लगाई जाती है। तो होता है पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल के बाद की स्ट्रक्चर कि इसमें दो इलेक्ट्रोड्स, इसके आसपास दो इलेक्ट्रोड्स मिलेंगे, आउटर जो इलेक्ट्रोड होगा उसको अर्थिंग कर देंगे ताकि पेशेंट को शॉक ना लगे, अंदर वाला जो इलेक्ट्रोड होगा वो थिन थिक बैकिंग ब्लॉक से कंटेक्ट में रहेगा और ये इलेक्ट्रोड जो होते हैं गोल्ड या सिल्वर के बने हुए रहते हैं। और एक चीज़ होती है Q factor. What is Q factor? ये होता है फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स ऑफ क्रिस्टल। जो फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स क्रिस्टल का क्या फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स है उसको बनाने के लिए हम एक क्यू फैक्टर यूज़ करते हैं अल्ट्रासाउंड में। इसमें क्या होता है, Q factor is equal to frequency crystal, crystal की जो फ्रीक्वेंसी होती है upon bandwidth of frequency we receive, यानी उस फ्रीक्वेंसी की एवरेज यानी जो बैंडविड्थ होती है जो हम रिसीव करते हैं उसका रेशियो होता है, जिससे हमें पता चल सकता है कि जो फाइनली जो हमें अल्ट्रासाउंड मिल रही है वो कितनी देर तक परसिस्ट कर सकती है, कितनी देर तक वो रुक सकती है। ठीक है, तो ये एक क्यू फैक्टर होता है अल्ट्रासाउंड फिजिक्स में कि क्रिस्टल की क्या फ्रीक्वेंसी है और अपन हमें कितनी बैंडविड्थ रिसीव हो रही है फ्रीक्वेंसी की। ठीक है, इससे भी हम बहुत सारी चीज़ों को पता पता कर सकते हैं, हम डॉपलर इफेक्ट में इसको और अच्छे से पढ़ेंगे। नेक्स्ट आता है बैकिंग ब्लॉक और damping block. The backing block is located behind the piezoelectric element to prevent excessive vibration. अभी क्या होगा, पीजो इलेक्ट्रिक एलिमेंट के पीछे प्रेजेंट होगा और एक्सेसिव वाइब्रेशन, जो वाइब्रेशन पीजो इलेक्ट्रिक एलिमेंट में होते हैं, हमने देखा था प्रिंसिपल में कि वाइब्रेट होगा तभी जाकर के अल्ट्रासाउंड वेव्स प्रोड्यूस होगी, तो उन वाइब्रेशन, एक्सेसिव वाइब्रेशन को, जो अगर ज़्यादा वाइब्रेशन हो रहे हैं उनको प्रिवेंट क्या करता है, बैकिंग ब्लॉक उनको प्रिवेंट करता है, उनको रोकता है। It stops oscillations in three to four cycles की ये जो दोलन होते हैं, ऑसिलेशंस जो दोलन होते हैं फ्रिक्वेंसी बनाने के, वो पल्स बनाने के लिए, उनको तीन से चार साइकिल में ये स्टॉप कर देगा, जिससे कि जो अल्ट्रासोनिक पल्स जो हमें मिलेगी वो शॉर्ट शॉर्ट मिलेगी, it shortens the ultrasonic pulse. जो हमें अल्ट्रासोनिक पल्स अब मिलेगी वो शॉर्ट मिलेगी, थोड़ी छोटी हो जाएगी, क्योंकि इसने ऑसिलेशन को तीन से चार साइकिल में रोक दिया है। कि जैसे कि अभी हमें कोई पल्स इस टाइप से मिलती है, अब इसने क्या किया, बैकिंग ब्लॉक में इसको तीन से चार ऑसिलेशन में ए इस ऐसे रोक दिया है, ठीक है, तो हमें पल्स शॉर्ट मिली है, लेकिन इससे क्या होगा, एक्सियल रिजोल्यूशन बढ़ जाएगा इमेज का। एक्सियल रिजोल्यूशन क्या होता है कि जो भी Transducer के पैरेलल जो रिजोल्यूशन मिलेगा, इस पैरेलल में जो रिजोल्यूशन मिलेगा वो हमें थोड़ा सा इंप्रूव दिखाई देगा। This layer is generally made up of tungsten and rubber powder. ये किसकी बनी हुई होती है? टंगस्टन की और रबर पाउडर की बनी हुई होती है, जो कि इपॉक्सी रीजन में इम्बेडेड होते हैं। Embedded in epoxy resin, embedded मतलब धंसे हुए, तो इपॉक्सी रीजन में धंसे हुए होते हैं टंगस्टन प्लस रबर पाउडर। तो ये इस चीज़ की बनी हुई होती है। The ratio of tungsten to resin, कि इस रेजिन में कितना टंगस्टन होना चाहिए, ये किस टाइप से चूज़ किया जाता है? To satisfy the impedance requirement. जो इम्पीडेंस, जो प्रतिबाधा रिक्वायरमेंट होती है, जो हमने देखा था कॉस्टिक इम्पीडेंस क्या होती है, हर मटेरियल की अलग होती है, तो उसको सेटिस्फाई करने के लिए हम टंगस्टन का रेशियो चूज़ करते हैं कि कितना चाहिए और कितना नहीं। और रबर पाउडर जो ऐड किया जाता है वो इसलिए किया जाता है ताकि साउंड का एटेन्यूएशन बढ़ सके बैकिंग ब्लॉक में। The rubber powder is added to increase the attenuation of sound in the backing block. जो हम साउंड का एटेन्यूएशन ही हो रहा है कि ये जो वाइब्रेशंस को प्रिवेंट कर रहा है, तो उससे क्या हो रहा है, साउंड का एटेन्यूएशन हो रहा है, साउंड को एब्जॉर्ब कर रहा है, तो इससे वो साउंड का एब्जॉर्प्शन और स्कैटरिंग बढ़ सके बैकिंग ब्लॉक में, इसलिए हमें रबर पाउडर को मिक्स किया जाता है। तो ये होता है बैकिंग ब्लॉक, किस चीज़ का बना होता है? टंगस्टन रबर पाउडर का। किसके काम आता है? एक्सेसिव वाइब्रेशन को प्रिवेंट करने के लिए। तो this is the backing block in ultrasound transducer. Next आता है अकॉस्टिक एब्जॉर्बर और इंसुलेटर। तो हमें इसके नाम से पता लग रहा है अकॉस्टिक एब्जॉर्बर और इंसुलेटर। अकॉस्टिक मतलब साउंड से रिलेटेड होता है, इंसुलेटर और एब्जॉर्बर मतलब उसको रोकने वाला। कि this layer ensures that no other external sound waves affect the transducer. कि जो Transducer है अब उसको कोई दूसरी अदर, मतलब जो इन्वायरमेंट की एक्सटर्नल जो अदर साउंड वेव्स हैं वो उसको अफेक्ट ना करे, ये लेयर उसको इंश्योर करती है। ठीक है, ये क्या करेगी, जो भी अगर बाहर की अकॉस्टिक एनर्जी है उसको एब्जॉर्ब कर लेगी और उसको इंसुलेट कर देगी Transducer को। ठीक है, it prevents external vibration from causing a voltage in piezoelectric element. कि ये एक्सटर्नल वाइब्रेशन को प्रिवेंट करती है, उनको रोक लेती है किससे, पीजो इलेक्ट्रिक एलिमेंट में कोई भी वोल्टेज प्रोड्यूस करने से। ठीक है, तो इसका काम यही होगा कि जो पीजो इलेक्ट्रिक एलिमेंट है उसको एक्सटर्नल साउंड वेव से बचा करके रखेगी। नेक्स्ट आता है transducer housing. This is outer covering of transducer which contain all components of transducer and protect them from physical and chemical damage. और जो हाउसिंग है वो तो हमें पता ही चल रहा है कि वो एक आउटर कवरिंग है Transducer की, जिसके जो अपने Transducer के सारे कंपोनेंट्स को कंटेन करके रखती है, उनको प्रोटेक्ट करती है फिजिकल और केमिकल डैमेजेस से। कोएक्सियल केबल लास्ट होता है coaxial cable. A number of micro coaxials are bundled for ultrasound probe cable. इसमें क्या होता है कि ये छोटे छोटे केबल्स होती हैं, छोटी छोटी इलेक्ट्रिकल कनेक्टिविटीज़ होती हैं, ये एक साथ बंडल होती हैं। अब ये पूरी बंडल्ड हो चुकी है एक साथ, ठीक है। ये छोटी छोटी माइक्रो कोएक्सियल केबल एक साथ पूरी बंडल होगी तो इसे बोलते हैं कोएक्सियल केबल। और ये प्रोवाइड करती है बेटर इलेक्ट्रिकल कनेक्टिविटी। इन छोटे छोटे केबल्स के कंपैरिजन में ये एक बेटर इलेक्ट्रिकल कनेक्टिविटी प्रोवाइड करती है ULTRASOUND प्रोब को, ठीक है। तो ये होती है कोएक्सियल केबल। ये होता है पूरा Transducer का कंपोनेंट्स या कंस्ट्रक्शन हम जिसको बोल सकते हैं। इसमें हमने छः देखे हैं। सबसे पहले आती है मैचिंग लेयर जो कि इंश्योर करती है इम्पीडेंस को, ठीक है, और ट्रांसमिशन को बढ़ाती है। इसके बाद में आता है पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल जिसके ऊपर अल्ट्रासाउंड बेस्ड है, उसके उसके कारण अल्ट्रासाउंड प्रोड्यूस होती है। फिर आता है बैकिंग ब्लॉक जो कि उसको प्रिवेंट करता है वाइब्रेशन को। उसके बाद में आता है अकॉस्टिक एब्जॉर्बर जो एक्सटर्नल साउंड वेव से बचाएगी। Transducer हाउसिंग जो पूरे Transducer के कंपोनेंट्स को कंटेन करके रखेगा। नेक्स्ट आता है कोएक्सियल केबल जो कि इलेक्ट्रिकल कनेक्टिविटी को बना के रखेगा। तो ये होता है Ultrasound Transducer का कंस्ट्रक्शन। हमारे नेक्स्ट वीडियो में हम इस Transducer के टाइप्स पढ़ेंगे कि अलग अलग क्या टाइप्स हो सकते हैं इसके, ठीक है। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड अगर कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe it and thanks for watching.